देखे, तो कल फोटो सिंथेसिस में मैंने आपको ये बताया था फोटो सिंथेसिस क्या होता है फोटो सिंथेसिस में एक्सपेरिमेंट बताया थे कि सियो टू की आवश्यक्ता होती है के लाइट की आवाश्यक्ता होती है यह experiment practically करके बताया था डूसरा प्रिश्चलि नामक scientist ने कौन-कौन से experiment किये थी candle और mouse को पर experiment किया था फिर mint के पौदे को लेकर candle के साथ रखा mint के पौदे को mouse के साथ रखा तो दोनों जीवित रहे candle जलती रही और जैन इंजन हाउस ने वही प्रिष्टले के एक्सपरिमेंट को लेकर यह कहा कि यदि इसको लाइट में रखेंगे तो यह प्रोसिज होगी यदि डार्क में रखेंगे तो प्रोसिज नहीं होगी इसके अलावा जैन इंजन हाउस ने एक एक्सपेरिमेंट अलग से किया था कि पानी का टब लिया, पानी के टब में एक एक्क्वेटिक प्लांट्स को वाया, पौधे का नाम नहीं है, पौधे का नाम जिसे साब ध्यान रखेंगे, यदि कुश्चन सा आता है, तो मिंट जो यूँस किया था? वो किस ने किया था? फिशले साइनटिस जो समय समय बर वेक ज्यानिकों के दुवारा किया गया जैसे 1854 में एक जूलियस वॉन सेक्स साइन्टिस थी कौन से साइन्टिस थी? जूलियस वॉन सेक्स साइन्टिस थी इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था फोटो सिंथेसिस के उपर तो इन्होंने मतलब कुछ बात हैं बोरी थी क्या बात हैं कहीं थी इन्होंने जैसे सबसे पहली मतलब इन्होंने ये कहा था कि फोटो सिंथेसिस प्रोसेस के दौरान यह दोरान glucose बनता है क्या बनता है photosynthesis process के दोरान glucose बनता है पहली चीज तो यह कहीड दूसरी चीज मुक्रूप से बताया कि यह जो गलुकोज बनता है क्या प्लांस के ग्रीन पार्ट में क्या यानि की मतलब यह क्या दिया है लीप्स में बनता है किसमें बनता है लीप्स में मुक्रूप से यह ग्रूकोज बनता है अब लीप्स के बन्द्र में वंगता है जिसमें मुक्रूप से ग्रूकोज बनता है इन्हों ने यह भी बताया है इन्हों रहां मुक्रूप से यह कहा किए स्यूट्र वॉल्वाडी होती है क्या चूब उस समय क्लोरोप्लास्टिक की खोज नहीं हो पाई थी क्लोरोप्लास्टिक को नहीं पता था तो इन्होंने ये कहा कि प्लांस की जो लीफ्स होती है उसमें जो मीजोफिल सेल्स पाई जाती है मेजोफिल सेल्स में एक विसेश प्रकार की कोई सनचना पाई जाती विसेश प्रकार की कोई बॉड़ी पाई जाती है क्या उसमें इस ग्लुकोज का फॉर्मेशन होता है उसमें ग्लुकोज का फॉर्मेशन होता है कि आ हुटा है तो यहां इस ही सलब के आप चाहें तो ब्रेकेट में लिख लेना यानि क्लोरोप्लास में मुक्रूब से क्या निर्मार होता है गुरूकोज का निर्मार होता है पहली चीज़ मुक्रूब दूसरी बात इन्होंने क्या करें कि गुलू कोज फोटो सिंथेसिस प्रोसेस के दौरान बना तो लेकिन ये प्लांट में कैसे इस्टोर रहता है क्या ये इस्टार्च फॉर्म में इस्टोर रहता है किस रूप में गुलू कोज इस्टार्च फॉर्म यानि रूप में संग रहें होता है के लियर ये चार प्रकार की बातने कहीं पहलिबात कौन से कोई फोटो सिंथेसिस के दो रहां गुलू कोज का निर्मार होता है तो ग्रीन प्लांस के जो ग्रीन प्लांस के जो ग्रीन पार्ट होते है उनमें मुक्रूब से निर्मार होता है ग्रीन प्लांस में जो ग्रीन प्लांस में जो ग्रीन पार्ट होता है प्लांस में तो एक लीव्स मान के चल रहे हैं तो लीव्स में ऐसी क्या इस दीजसे ज़िए नाम होता है यह क्लूटोकोज फोर्म में संग्रहित रहता हैash को बोज बनता और किस 府 में इस राच ¨ लोगों की πोड़ी में किस रूप में रहता राँ partner ? घूंशम की स्वार्चा किस रूप में रहता है तो यह पता चुका हूँ क्या है क्ला++ देचER ऐनलों से जाना जा कि प्लांट में इस्टार्ट सैंडर हो एक प्लांट में संगरा रहे तो वहां खेक गshowσने मुखरूब से यह बात ने कुछा तो इसे बात जो यह दो जूलियस गॉन सेक्स ने मुख्रूब से ये बात है अब इसके बाद एक साइंटिस्ट आते हैं TW Engelman TW Engelman ने मुख्रूब से एक्सपेरिमेंट किया था फोटो सिंथेसिस के ऊपर कि कौन सी गैस निकलती है गैस वास्ता में निकल रही है कि नहीं निकल रही है सन रेज में कौन सी जो लाइट आ रही है बहुत सारी विपग्योर लाइट रहती है आप लोगोंने 910 में पढ़ा होगा विपग्योर लाइट रहती है तो उस विपग्योर में किस लाइट पर मुख्रूब से फोटो सिंथेसिस्टी प्रोसेज अधिक होती है इस प्रकार के एक्सपेरिमेंटों को मुख्रूब से किस ने किया था T.W. Angleman नामक साइंटिस्ट थे उन्होंने मुख्रूब से किया था किलियर देखिए T.W. Angleman T.W. Angleman में एक एक्सपेरिमेंट किया था फोटो सिंथेसिस के उपर तो इन्होंने मुख्रूब से क्या एक्सपेरिमेंट किया वही पानी के एक टब को लिया इसमें एक एक्सपेरिमेंट नाम लिख लीजिये एंगल मेंट नाम भोला था ग्रीन एल का था ग्लेडो फोरा इसका नाम में लिखे दिता हूं ग्लेडो फोरा क्या नाम था ग्लेडो फोरा यह लिया अब एक्वेटिक प्लांट है तो इसमें अपने वो पानी भी भरना होगा विटा यह पानी भर दिया किसने किया था यह एक्सपेरिमेंट कौन कर रहा है TW, अब इन्ड़ेड किया था इन्हो ने क्या किया पानी का टब लिया उसमें एक बेड़िक प्लांट अर्था क्लेडो फोरा को उगाया उगाने के बाद इन्होंने help किसकी लिए experiment करने के लिए prism की help ली किसकी help ली प्रिस्म आप लोगों ने 910 पर देखा हूँ और नहीं देखा हूँ तो अपने physics से teacher से कहना कि सर आपको prism दिखा देगे तो यह prism है है इस पर यह white light पढ़ रही है संडीच ठीक है आप सवादे के यह पढ़ेगी तो क्रोस होंगी क्रोस होकर किसको पर पढ़ेगी यह पानी के डब में जो प्लांट रखा हुआ उसको पर पढ़ेगी तो जैसे ही हाँ से यह क्रोस होकर पढ़ती है तो यह एक दो ती चार पान छे साथ और साथ क्लियर यह आप लोग ने देखा हुआ इंद धनोस देखा हुआ अच्छे डंग से तो यह जो लाइट पढ़ेज है यह आप तो यह रख लीजिये जहां विव ग्यो रख लीजिये वाइट इंडिगो ब्लू ग्रीड यलो औरेंज और रहे तो यह लाइट पढ़ेगी अब लाइट पढ़ने के वाद इनको कैसे पता चले कि वास्ता में फोटो सिंतेसिस किस लाइट में अधिक हो रही है फोटो सिंतेसिस तो हो रही है लेकिन किस लाइट में अधिक हो रही है तो इसके लिए इन्हों ने क्या किया कि इसमें कुछ ऑक्सिजेनिक बैक्टिरिया बैक्टिरिया मतला जानते हैं जीवारू को छोड़ दिया इनको एरोबिक बैक्टिरिया भी कहा जाता है क्या कहा जाता है एरोबिक बैक्टिरिया यानि वाई भी जीवारू को छोड़ दिया तो छोड़ने के बाद देखते हैं, एक्सपेरिमेंट देखा कुछ समय बाद, तो इन्होंने क्या देखा, कि वास्तव में, कि ये वाली जो रेज पर रही है, और ये वाली जो रेज पर रही है, यानि कि इस जगे थोड़ा सा, ये मैं इसको डार्क किये देता हूँ, ठीक है ये तीशे नंबर, ठीक, ये तो मैंने डार्क कि हुए ही है, क्यों कलर नहीं तो इस प्रज़े से नहीं बना सकता, मैं पिलियो, ग्रीन, इंडेगो, वाइलेट वगड़ा नहीं बना पा रहा हूँ, तो ये डार्क कि, इस प्लेस पर सबसे अधिक वैक्टिरिया पूंच ग युद्ध होता है, तो आप कहां पहुंचना चाहेंगे, कि तोप गिरेगी उस जगह, कि कमफट जोन पहुंचना चाहेंगे, कि जहां अपना बचाप हो सके, तो सौहावे के इंके ली कमफट जोन कहां था, ऑक्सियन, इस दगह भी रिली होड़ी फोटो सिंथे प्रोसिस क दोरान, इस जगह भी हो रही है, इस जगह भी हो रही है, लेकिन बहुत कम, लेकिन बिल्यू कलर और रेड कलर में, बिल्यू कलर और रेड कलर में सबसे अधिक फोटो सिंथेसिस प्रोसिस हो रही है, अर्था जब सबसे अधिक फोटो सिंथेसिस हो रही है, अर्था यह कहा जाता है ऑक्सीजनिक या निक ऑक्सीजन सबसे अधिक इसी जगह रिली जोड़े इस बज़े से वेक्टेरिया इस इस्थान पर अधिक संग्राइद एकत्रित हो गए क्या किलिया समझने आया कि नहीं इस इस्तान पर वैक्टिरिया अधिक एकत्रित हो गए ऐसा एक्सपेरिमेंट इसने किया था पी डवलू हैंगल में नाम बैग्ज्यानिक ने किया था कोई प्रॉब्लम यहां था क्लिया अब इसके बाद एक बैग्ज्यानिक और आते हैं क्य से क्या बताया था कि इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया एक्सपेरिमेंट करने के बाद यह बताया कि वास्तव में जो ऑक्सीजन फ्री रिलीज होती है एंवारिमेंट में फोटो सिंथेसिस प्रॉसेस के दौरान प्रकास संसेशन की क्रिया के दौरान जो ऑक्सीजन याने एक ने मुक्रूब से बताए था तू देखिए ये उनका क्या था देखिए तो निल वे अग्यानिक थे ये नोगोने एक्सपेरिमेंट किया तो सौहबे के सबसे पहले मैं आपको ये प्रोसेज लेखे देता हूँ सनलाइट और क्लोरोफिल क्लिया आप ये क्या बन गया अपना ग्लूपोर्ज बन लिया पानी भी बना और सिट्स ओटन ये एक्ट में मुक्त हो रही है के लिया यही ऑक्सिजन का आप और हम लोग प्रियोग कर रहे हैं इसी ऑक्सिजन का आप और हम लोग प्रियोग कर रहे हैं यानि कोई भी अनिमल जो वाई भी सुसंद करते हैं वो यही oxygen के फ़ल्सुल भोजन का oxidation करते हैं, जिसके फ़ल्सुल गुलुकोज मतलब energy प्राप्त होती है, आपको पूल में मैं बता चुका हूँ तो स्वभाभी कहें कि बेग्यानिक इनका, Cornelius Von Neal का कहना ये था कि ये जो oxygen मुक्त हो रही है, environment में बातों हो रही है, वो किसके द्वारा हो रही है, oxygen यहां भी पाई जा रही है, oxygen पानी में भी पाई जा रही है, लेकिन ये oxygen किस component से मुक्त हुई है, ऐसा मुक्रूप से इन्हों ने करके बताया था तो इन्हों ने मुक्त हो रही है, वो oxygen जलिस से मुक्त हो रही है, क्या इसके लिए इन्हों ने क्या किया, कि sulfur, मतलब परपल and green sulfur bacteria लिये, purple and green sulfur bacteria को लेकर experiment किया था तो उन्हों ने experiment क्या किया सल्फर वेक्टिरिया जो रहते हैं वह मुख्रूप से क्या यहां पानी का उप्योग नहीं करते हैं यह हैं सल्फाइड का उप्योग करते हैं किसका उप्योग करते हैं मतलब यह जो लाइफ ओरियन ऑफ लाइफ जो मैंने आपको पढ़ाया था उसके आप देखोगे शक्वी साथ चरण में मुख्रूप से मेरे द्वारा बनाया बताया गया हुआ उस समय तो वहां आप देख रही हैं कि यह जो परफल ग्रीन सल्फर वैक्टिरिया थी वह किस्तान पर हाइडोल सल्फाइड का उप्योग करते हैं तो जिसके फल्षुरू जिसके फल्षुरू मुक्रूप से क्या होता है कि यह भोजन तो बन गया इधार यह पानी भी बन गया यहां यहां को यह अथतर लेकिन यह जो बंता है कि कुछ आया समझ में क्या कहना चाहरा था अभी मैंने क्या कहा बैसी बताके कि ऑक्सिजन यह जो मुक्तुरी इनका कहना था पानी से मुक्तुरी किसका कहना था पानी से मुक्तुरी लेकिन यहां मुक्रूप से क्या हुआ कि यहां जब वैक्टिरिया मुझ साल्फा ग्रीन तो उस जगे हाइडोजन सलफाइड ऑक्सीजन की जगे मुक्त हो रही है तो यह मान लेते हैं कि स्योटू से मुक्त हो रही है लेकिन चूंकि सलफर मुक्त हो रही है और यह जाता है कि वास्तव में और यह मैं अइसा और निल आगे चल कर पूप से और और यूज करके आगे चलकर रेडियो आइसोटूप सुने क्या कैमिश्ट्री में रेडियो आइसोटूप सुने होंगे आप लोगो ने इतना दो पढ़ लिया हुआ जोंकि end चल लाए तो सभावे के के आगे चल कर बदा ये experiment होगा उसके बाद मुक्रूप से कि अवास्ताम में ये है क्या ये सही प्रोसेज है की नहीं तो उसके लिए radio isotopes का यूज करके बैग ज्याने को ने मुक्रूप से एक reaction chemical reaction को बता है तो वो chemical reaction क्या है कि देखें रेडियो isotopes यानि कि रूप बहुरूप समान रूप जो होते हैं एक भारी होता है एक हलका होता है मुझे जो chemistry पता biology की chemistry में जो आता मुझे यह पता है आप लोग मुझे से ज्यादा chemistry में हो क्यों कि मैं chemistry का क्यों आप chemistry के टीचर बन चुके हैं को पड़े चोके हैं इतना तो यहां जैसे नहीं होने 18 आइसोटोप्स को लिया इधार इन नहीं 16 आइसोटोप्स को लिया पहले इन दौनों को लेडिया आइसोटोप्स में फिर रेक्शन भी तो रेक्शन होती है हैं तो क्या देखती हैं कि reaction के द रहान पहले मैं यहां और रहा है कि ये baik ऐसा लाइन वाली एट्तिन रेडियो आइसो टूप्स वाली मुक्त हो रही है रेट्तीन अठारा नंबर की जो यहां थी क्या यह जो अठारा नंबर ay कौन्सिग यह रेडियो आइसो जूप जानते हो तो इसमझ पाएंगे आप लोग लेकिन यहां रचीन यहां यहां यह जो आइसोटोक्स का मदर्व समरूप तो यहां यह जो ऑक्षियन ली आप उन्हें कौन सी ली थी भारी ली तो इस रेक्षिन को हुगा भले यहां कि अच्छी ली अक्षियन कोई जवत नहीं तब भी क्या देखेंगे ऑठारा वाली ओक्षियन लुक्त है क्या से दुआ कि देख लेजें चेटने यह दो कि यानि कि पूरी पूरी ऑक्सिजन जो जल की थी वह बातावण में मुक्त हो चुकी है तो शेस जो ऑक्सिजन जो होती है होती है ूलुकोज के साथ और जल के साथ पूर ये कारवन डाय ऑक्साइड वाली होती एंपक्षिए तो यह करने किस बॉननील के बाद मुक्रूब से इस एक्सपेरिमेंट को किया गया था इस कि ऩरीकिंट हो जयागि कि एक dekin मुख्रीश मिर्ण और किया गया था आब प्र Lindy कि कि वास्ता में मतलब आप सर कहें हैं कि को गुल्ड कोज का जो निर्माड हो रहा है। थोड़ी सी सनचना उसको का कौन सी कॉसिस्ट हो रहा है यह फोटो सिंतेसिस में जो लाइक रेक्शन और डार्क रेक्शन दो प्रकार की होती है वह है तो प्रूप से किस प्लेस पर होती है थोड़ा सा देखें जिससे आपका वो किलियर हो जाया देखिए अब मैं वीजोफिल साइस नहीं बता रहा हूं नियुक्त बना रहा है अब बीडियो बता रहों अब मैं सीदी सीदे उस पुस्टेक्टर को बना रहा है यह यह ज्रेच्टर है है तो डवल लेयर्ड है है आपको पता है सिर्फ plants की specialization होता, इसमें plants में ही पाई जाती है यह क्या बताये थे ग्राना क्या पाजाते यह पूरा जो green part दिखाए रहा है इस ट्याप को हटा दिया जाए तो यह सबसे पहला घाप इस्ट्रोमा कहलाता है यह जो green part दिखाए रहा है इसको ग्राना कहा जाता है नहीं क्या इन सभी को ग्रेनम कहते हैं मतलन एक को ग्रेनम कहते हैं मतलं ऑले को ग्रानत कहते हैं यानि बहुबचन वह भुगा भुर ह enix All-ows ऑर सिंगल क्या उता है मैं ने इस्चिक्च्ब के ऊपर एक के ऊपर एक रखें होगी यह बाली इस टिflows ओ तो कि पैले किया है धितरों कि पावक नाच रंप में करो में फोटों फोन से करें थारी थी थू करूं और डार्क रेक्षन जिससे इस तोर वह बहुत ज़्यादा एक नंबर में दो नंबर में पुश्चन पूछे जाते हैं लाइट रेक्षन और डार्क रेक्षन प्रकासन से किरिया में कितने स्टेप हुए कौन-कौन से लाइट रेक्शन डार्क रेक्शन लाइट रेक्शन कहां होती है कि ये जो थाइलेकोइड वाले जो टेक्शर है इसमें होती है लाइट रेक्शन क्या थाइलेकोइड नामा की जो टेक्शर होती है इसमें लाइट रेक्शन होती है इसमें कुन सी हो रही है ? यह आपको बता है था जहां लोगा हुआ यह इस प्रकार से जोड़ी होती है जिन्हों को क्या कहते है ? इस ट्रोमा लेमिली क्या कहते है ? इस प्रोमा लेमिनी की नाम से जाना जाता है तो ध्यान कर लें यहां मैंने यह क्यों डाइडाम कुन है आपको बताया डाइडाम के माध्यम से नहीं डटना पड़ता आप ध्यान कर लीजिए थायलेकॉइड में लाइड रेक्शन हो रही है थायलेकॉइड में लाइड रेक्शन हो रही है और यह जो ग्रीन पार्ट जो है इसको डार्क मान के चलिए इसमें कौन से रेक्शन हो रही है इसमें कौन से रेक्शन हो रही है अर्थात प्रकास संसेशन में जो दो इस्टेप है लाइड और डार लाइट में, रेक्शन में लाइट की अवशक्ता पड़ती है डार्क रेक्शन ये नहीं है कि अंधेरे में हो रही है डार्क रेक्शन का मतलब ये नहीं है कि अंधेरे में हो रही डार्क रेक्शन का मतलब है उसके लिए लाइट की अवशक्ता नहीं होती है क्या dark का मतला नदेरा होता यह नहीं है कि अब सर दिन में तो light वाली reaction हो गई दिन में तो light वाली reaction हो गई अब हमको रात का इंतजार करना पड़ेगा भूजन बनाने का भूजन तो गुलू कोल तो पूरा तभी बनेगा photosynthesis process पूरी होगी तो ऐसा नहीं है light reaction के लिए light की आवश्यक्ता होती है लेकिन dark reaction में light की आवश्यक्ता नहीं होती है पहरी चीज़ यह दिखले है light reaction में ATP और NADP H बंगता है यह सिर्फ यह उर्जा है यह मुक्रूब से जाकर आपके dark reactions के अंतरगत जाकर मुक्रूब से क्या बनाते है glucose की formation में help करते हैं पहली चीज़ तो यह अब प्रस्ट उठता है कि ऐसा इस थाईलेकोईडी में क्या होता है कि जो light reaction इसमें हो रही है तो सभाविक है कि मैं पूर में कल मैंने बताय था आप लोगों को कि सीदे सीदे इसमें कुछ pigments पाए जाते हैं क्या पाए जाते हैं कुछ pigments पाए जाते हैं वो pigment sun rays मतलब जो solar energy होती है उस energy को trap करते पकड़ते हैं उस energy को पकड़ते हैं होगा मैंने 400 to 700 mm वाली जो बेवलेंद वाली जो light होती है सिर्फ वही पकड़ पाते विसे ध्यान ये देंगे 400 से 700 वाली जो बेवलेंद की जो light होती है solar वाली उसको ही सिर्फ ट्रेप करते हैं कौन कौन से pigments पाए जाते हैं देखे ये थाइलेकोईड है इस थाइलेकोईड की मेंबरीन में pigments होती है chlorophyll A chlorophyll B carotenoid और gentophyll clear chlorophyll A chlorophyll B carotenoid और gentophyll ये चार प्रकार की pigment होती है कि जो लाइड को बेवलेंड वाली लाइड को मुक्रूब से क्या करते हैं ट्रेप करते हैं अब प्रेस्ट नुखता है कि ये चार प्रकार की को हैं एक प्रकार का मुख्यों तो क्लोरोफिल होता है क्लोरोफिल में दो बताए गए A और B फिर केरोटिनोइड को जैन्तोफिल का क्या उप्योग है क्या केरोटिनोइड जैन्तोफिल का क्या तो स्वभावी के कि ये पूरी की पूरी जो 400 तो 700 नम बेवलेंड वाली कर रहा है तो वो मुक्रूब से कोई 400 वाली करता है कोई 450 करेगा कोई 550 करेगा कोई 680 करेगा कोई 700 नम की लाइट को ट्रेप करता है तो इस बज़े से मुक्रूब से पूरी की पूरी वो जो लाइट है वो ट्रेप हो जाए तो इस बज़े से मुक्रूब से इस वाली जैन्जी की तो इस वज़े से यह लोने हितने सारे आ जाते है . सोलर की जो ट्रेप कि जाती है . इसके फ्रलशम?. अब सकते या िंडायक कर सकते लेकिन इनर्जी सोरर वाली होगे, इनर्जी कौन सी है? इनर्जी ही ओती है, तो यह मुख्रूब से क्या हुआ, कि आपकी क्लूरो ब्लास्ट candiote कि जिस पिलेशच पर पोटो सिंथेस की प्रोसेश होती है. धान क्या रखेंगी थाले कोईड में में दार्व के दिया जाता है इसमें लाइट राइक्षन सबसे पहले रख्शन पढ़ा जाएगी जो नेधी आएगा उसमें में मुक्रूप से आपको लाइट रेक्षन बताऊंगा इसमें किसी को यदि प्रॉबलम में तो पूंच सकता है